Hello viewers, welcome back our channel Nehanil art classes. आज मैं आप सभी को complaint Letter लिखना सिखाने वाली हूँ। complaint Letter एक बहुत ही इम्पोर्टेंट लेटर है जो कि आपके बोर्ड के एग्जाम में भी काफ़ी बार आता है, इसलिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है और ध्यान से देखना है, स्किप मत करिएगा वरना आप इसको अच्छे से नहीं समझ पाएंगे। तो चलिए देर ना करते हुए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे ऊपर एग्जामिनेशन हॉल, अगली लाइन में जो भी एड्रेस दिया है वो हम लिखेंगे। उससे अगली लाइन में लिखेंगे डेट, उससे अगली लाइन में हम फिर से लिखेंगे शॉप का नाम जो भी दिया गया है। मैंने यहाँ लिखा है MS Rama electrics, commercial streets, Gurugram. उसके बाद हम लिखेंगे अगली लाइन में सब्जेक्ट। हमारा सब्जेक्ट है complaint against a defective refrigerator. उसके बाद आपको फिर अगली लाइन में लिखना है सर या फिर मैम। उसके बाद आप उससे अगली लाइन में लिखेंगे थोड़ा स्पेस देके, on 2 November 2021 I brought a new refrigerator model आप यहाँ पे लिखेंगे from your showroom. I am extremely disappointed as it is stopped working well after 1 month of purchase. उसके बाद आप अगली लाइन में लिखेंगे the machine has developed certain problems regarding its functioning. The cooling has stopped completely and it is also making a lot of noise. उसके बाद आपको कोई भी स्पेस नहीं देना है, इसी में आगे की तरफ ही लिखते रहना है। All these are causing great inconvenience and I feel cheated. उसके बाद आप अगली लाइन में लिखेंगे I therefore request you to remove the fault if it is minor or replace it new one as it is still in the warranty of 2 years. Your quick action will be highly appreciated. उसके बाद आप अगली लाइन में आगे की तरफ ही आपको लिखना है योर्स फेथफुली। उससे अगली लाइन में आप लिखेंगे नीचे आपका नाम, मैंने यहाँ लिखा है नेहा। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद है कि आपको मेरा ये complaint Letter अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप सभी को समय पर मिलता रहे।